Hello friends, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब channel पे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में modem के बारे में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम बताएंगे modem क्या होता है, कैसे ये वर्क करता है। दोस्तों, इस वीडियो में आपको modem के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं ये modem होता क्या है। ये modem का स्पेलिंग ये होता है M O D E M. तो दोस्तों, ये जो modem है ये दो वर्ड को मिलके बनता है। सबसे फर्स्ट होता है मो प्लस डम। ये जो modem जो है ये दो वर्ड को मिलके बनता है। तो ये दोनों वर्ड का मीनिंग क्या है? मो मतलब होता है modulator और ये डम का मतलब होता है demodulator. दोस्तों, modem को पढ़ने से पहले आपको ये modulator और demodulator के बारे में जानना होगा। तो ये modulator और demodulator क्या होता है, इसके विषय में हम अभी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, ये जो modem जो होता है ये दो वर्ड को मिला के बनता है, modulator और demodulator इक्वल टू modem. तो modulator क्या होता है? Modulator it converts the digital signal to analog signal. Modulator का काम क्या होता है? ये डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। ठीक है दोस्तों, अब demodulator का क्या काम होता है? जस्ट उसका अपोजिट होगा। Demodulator it converts the analog signal to digital signal. Demodulator का काम क्या होता है? ये एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। तो दोस्तों, आपको ये दोनों वर्ड से ही आपको पता चल रहा है कि modem में क्या काम होने वाला है। Modem में बस सिंपल सा वर्क होता है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है और एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। बस modem का बस यही काम है। तो आगे हम डिस्कस करेंगे Modem होता क्या है दोस्तों? ये Modem जो होता है ये एक हार्डवेयर कंपोनेंट है जो क्या computer को इंटरनेट से कनेक्ट करता है। Computer को इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए ये Modem का यूज़ किया जाता है। और हम क्यों इंटरनेट कनेक्ट करते हैं? फॉर सेंडिंग और receiving, receiving the data. Data को सेंड और रिसीव करने के लिए हम computer को इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं। और इस कनेक्शन को लिंक कराने के लिए कौन सा डिवाइस वर्क करता है? ये जो Modem है आपका, ये, ये दोनों के बीच ये इस्टेब्लिश रहता है। तो हम चलिए देखते हैं। Modem is formed with two words, जैसे कि हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। क्या क्या है वो word? Modulator and demodulator. It is a device act as a modulator and demodulator. ये एक डिवाइस है जो क्या modulator और demodulator की तरह ये वर्क करता है। ठीक है, नेक्स्ट है this device is used to connect the computing device. ये कंप्यूटिंग डिवाइस क्या होता है? हम computer के साथ जितना भी डिवाइस कनेक्ट रहता है उस सबको हम कंप्यूटिंग डिवाइस बोलते हैं। Computer को कनेक्ट करने के लिए हम इस चीज़ का यूज करते हैं, इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए, टू सेंड और रिसीव डाटा। डाटा को सेंड या रिसीव करने के लिए computer को हम इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं Modem डिवाइस को यूज करके। ठीक है दोस्तों, अब ये वर्क किस तरह करता है, किस तरह यहाँ पे सिग्नल फ्लो होता है, इस विषय में हम अब पढ़ेंगे। तो जैसे हम लोग को पता है कि computer जो होता है वो डिजिटल डाटा को डाटा पे वर्क करता है, डिजिटल डाटा में वर्क करता है, यानी कि आपका डिजिटल डाटा क्या हो गया, बाइनरी डाटा। बट ये जो Modem जो है ये आपका एनालॉग वेब पे वर्क करता है। ये जो Modem जो होता है ये इसका वर्क, इसका जो सिग्नल फ्लो होता है वो एनालॉग वेव फ्लो होता है। तो चलिए लिख लेते हैं सबसे पहले, computers only work in digital data, that is binary data, binary data, but data travels through phone lines और radio waves on internet which can be in the form of analog wave only. क्या यहाँ पे बोल रहा है, computer works, computer only works in digital data. Computer जो है वो डिजिटल डाटा पे काम करता है, वो बाइनरी डाटा पे काम करता है, आप सबको पता ही है। But data travels through the phone lines और रेडियो वेव्स ऑन इंटरनेट। जब इंटरनेट पे डाटा जो ट्रेवल्स होता है फ़ोन लाइन या फिर रेडियो वेव के थ्रू, तो वो एनालॉग वेव फॉर्म में होता है, एनालॉग वेव के फॉर्म में वो डाटा ट्रेवल्स होता है इंटरनेट पे। ठीक है दोस्तों, बस Modem को बस आप इतना ही जानना है कि ये एक ऐसा डिवाइस है जो क्या एनालॉग सिग्नल को डिजिटल, डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में।
To connect the internet. Internet को कनेक्ट करने के लिए ये एनालॉग सिग्नल से डिजिटल और डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट करता है, वेब सिग्नल को सिग्नल को कन्वर्ट करता है। आई होप कि ये आपको Modem समझ में आ गई होगी। अगर दोस्तों आपको कहीं भी अगर प्रॉब्लम हो तो आप हमको कमेंट बॉक्स में तुरंत पूछ सकते हैं, या फिर आप हमको इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, वहाँ पे आप हमको डायरेक्टली हमसे आप बात करके वहाँ पे अपना प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ले सकते हैं। अगर आप इस channel पे नहीं हो तो प्लीज़ दोस्तों subscribe कर लें और bell icon को प्रेस कर दें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें, ताकि इससे हमको वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। Thank you for watching this video and never forget to subscribe.